अस्सलाव अलेकूम, आज का हमारा टॉपिक है ग्रास लैंड्स, इससे पहले हमने फॉरेस्ट को डिसकस किया, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, ग्रास लैंड भी नेचरल वेजिटेशन का एक टाइप हैं, और ग्रास लैंड्स वो एरियाज हैं, जहां पे ग्र ग्रासिस डॉमिनेटेड हो, और ट्रीज ना हो, या अगर हो भी तो बहुत कम हो, और ये वो एरियाज हैं, जहां पे एवरिज एन्विल प्रेसिपिटेशन बहुत कम होती हैं, ग्रास लैंड्स अर्थ सर्फिस के 25 परसंट एरिया को कवर करते हैं, और ग्रास लैंड्स जाते हैं, except Antarctica, जहां पे ग्रास लैंड्स नहीं है, नेक्स्ट इस एनिमल्स इन्वर्स нрав लैंड्स, कौन से एनिमल्स हैं, जो ग्रास लैंड्स में होते हैं, जो मेंजर स्पिशीेज हैं, उनमें वолж, प्रायरी डॉग्झ, जेब्राज और लाइंड्स पाई जाते हैं, ग्रा ट्रॉपिकल ग्रासलेंड्स को सवानाज भी कहते हैं इन ट्रॉपिकल ग्रासलेंड्स में जो ट्रीज होते हैं वो स्कैटर्ड होते हैं मीन्स कहीं कहीं पर ट्रीज भी होते हैं और साउथ एफ्रिका में इन ग्रासलेंड्स को विल्च कहते हैं ये साउथ एफ्रिका के ट्रॉपिकल ग्रासलेंड्स हैं जिसमें ट्रीज और श्रब्स नहीं होते और इन में दुनिया के बड़े बड़े animal species पाए जाते हैं Tropical grasslands का ज्यादा तर हिस्सा एफरिका में है कुछ पार्ट इनके South America, South Asia और नदरन Australia में भी है Second broad classification of grassland is temperate grassland जो map की उपर शो हुए है और ये temperate region में है above 23 degree north and south of equator और 23.5 degree between Tropic of Cancer and Arctic Circle in the Northern Hemisphere and Tropic of Capricorn and Antarctic Circle in the Southern Hemisphere जैसे के Tropical grasslands में scattered trees और shrubs थे, यहाँ पे trees और shrubs completely absent है, totally ये grasses है और यहाँ पे temperate climate prevail करता है, जैसे के cold winter और hot summer temperate grasslands के हर continent में अलग नाम है इन grasslands को हमने facts of different continents में भी discuss किया था जिसका link description में given है जैसे के first steppies है, steppies are temperate grasslands in Asia and Europe temperate grasslands जो Asia और योरप में हैं, इनको Eurasian steppies भी कहते हैं और इन में जो grasses हैं, वो shorter होते हैं, क्यूंकि यहाँ पे rainfall बहुत कम होती है और जो average annual rainfall है, that is between 250 to 510 mm और climate warm to hot in summer and cool to cold in winters है यह Eastern Europe और Asia में पाए जाते हैं एशिया में मंगोलिया और रश्या को cover करते हैं Temperate grassland in North America is known as priories प्राइरीज प्राइरीज फ्रेंच वर्ड है, जिसका मतलब है meadow means चरागा यह steppies के opposite हैं, यहाँ पे high rainfall होती हैं, जिसकी वज़ा से long grasses ग्रो करते हैं priories Canada, United States और मेक्सीको को cover करता है Temperate grassland in South America is known as Pampas Pampas meaning plain area और यह South America का fertile plain area है यहाँ पे average annual precipitation between 600 to 1200 mm है और जैसे के यहाँ पे भी heavy rainfall होती हैं, जिसकी वज़ा से long grasses ग्रो करते हैं यह Argentina, Uruguay और Brazil की areas को cover करता है प्रो करते हैं